वेलकम बेग ट्रेंड्स वेलकम टू तनिस कोचिंग लासे ट्रेंड्स आज मैं बीकाम फर्स्ट यह बिजनेस मैथमेटिक्स लॉग जिटम से डिवाइड लेकर आया हूं दोस्तों आशा करते हूं कि यह आपको बहुत पसंद आएंगे और यदि यह आपको पसंद आते हैं दोस्तों तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब अवर्श करते हैं जिससे कि हमारे द्वारा बनाए जाने वाले प्रत्तिक वीडियो का नोटिफिक्शन आ तक हो सकते हैं find the value मान ग्यात कीजिए question नमर फार्स्ट 31,524 divided by 37 31,524 को 37 से भाग देना है तो दोस्तों solution first number आपको क्या करना है जैसा question दिया है उसे आप down कर लेते हैं 31,524 किस से भाग देना है 37 से 31,524 divided by 37 फार्स्ट नमर दोस्तों अब इसमें इसके फॉर्मूलियों के recording आपको दिहान रखना कि जब भी आपको divide करना होता है तो आपको यहाँ anti log डैकेट में log नमबर लेना है यहाँ minus का sign और फिर जिस से divide किया है log लगा करके उस नमबर को लिखना है और यदि इसके place पर multiply करना होता है तो जब आपको question में multiply करने का दिया जाता है तो आप यहाँ multiply का sign होता है तो आप क्या करते हैं anti log log first number plus log second number और यदि आपको भाग करने के लिए कहा जाता है तो आप क्या करते हैं anti log first number भाग के place पर आपको minus का sign लगाना है log लगा करके second number लेना है जिस से आपको divide करना है फिर हम देखते हैं अभी आपने यह number लिख लिए anti log log thirty one thousand five hundred twenty four minus log thirty seven log देखने के लिए यहाँ पर आपको देखना है कि इसमें total number of digits कितने हैं आने कि इनको count करने हैं कितने यंक है one two three four five five digit हैं तो यहाँ formula apply करते हैं हम a minus one a अर्थात अंकों की संख्या जिसमें से minus one कर देते हैं तो यहाँ पर पांच में से एक कम कर देंगे तो पूनांस बन जाएगा कितना चार और five minus one पूनांस कितना हो गया यहाँ पर four point लगा दें अब आपको thirty one lock table में thirty one का column number five देखना है और main difference में आपको two देखना है thirty one के column number five की value को note down कर लें और इसके बाद main difference आपको one से ten तक का दिया होगा उसमें आप two की value देख लेंगा और दोनों value को plus करने के बाद point के बाद लिखते हैंगे तो value आ जाएगी four nine eight six then minus अब lock thirty seven दिया है तो यहाँ पर दोस्तों डिजिट कितने हैं two total अंकों की संक्या कितने हैं दो तो two minus one कितना होगा formula है n minus one तो होगा two minus one तो यहाँ पर आपका पूनांस बन जागा कितना one तो मेंसे घटा है तो एक बच्चा अब आपको log table में thirty seven watch our car named difference आप चुकि दोस्तों यहाँ पर two digit है तो में डिफ्रेंस आपके पास column नंबर भी नहीं दिया में डिफरेंस भी नहीं होगा क्योंकि thirty seven कमण सा column झाब्र कॉलम जब एभवर ढ़िजिट यहाँ पर कम होते हैं आपके पार two digits होते तो column number आपको 0 देखना है और man difference होगा तो देखेंगे और man difference नहीं होगा तो नहीं देखना है यहाँ पर 37 का column number 0 देखें जिसमें आपको value दी होगी 5,6,8,2 यह 1 तो पूर्णांस होगा पूर्णांस का point लगा करके आपको 5,6,8,2 लिख लेना अब दोस्तो हमें minus का sign बीट में दिया है तो first value से second value को minus कर देगे 6 minus 2 होगा 4,8 minus 8 होजागा 0,9 minus 6,3 और 4 में से 5 minus नहीं होगा दोस्तो इसलिए इससे हम लेंगे बोरो लेंगे तो 4 से 1 लेंगे तो 14 होगा और 14 से 5 minus कर देंगे तो आजागा 9 अब इसने चुकी बोरो दे दिया पास वाले नंबर को तो बचा 3 और 3 से minus कर देंगे 1 तो आजागा 2 point का point आई जाएगा अब हमें देखना है log complete होगया अब anti-lock table का विच करना है और विशेश याद रखना है कि anti-lock table हमेशा point के बाद वाले digits का देखा जाता है anti-lock table हम देखेंगे सिर्फ किसका point के बाद वाले का आने कि 93 anti-lock table में पृति लखु गुड़क सायने में आपको 93 का कॉलम नंबर 0 देखना है और जो वैलू आएगी उसमें man difference के कॉलम नंबर 4 की वैलू को प्लस कर देंगे तो आपका नंबर बन जाएगा 8519 यह आपको वैलू आप दोस्तों हमें इसमें दिहान रखना है point apply करना point कैसे लगाएं तो इसमें formula काम करता है जब हम anti-lock देख लेते हैं तो n प्लस 1 n अर्थात point के पहले n के लिए आपको उपर दिया point के पहले कौन सा नंबर लिखा है यह आपका n 2 लिखा है तो n प्लस 1 अर्थात 2 में आप प्लस 1 कर देते हैं तो 2 और एक हो जागा 3 अब आपकी जो value आई है इसमें आगे से 3 digit आपको छोड़ करके point लगाना है त्यान रहे anti-lock देखने के बाद आगे से 3 digit छोड़ना है 123 और point लगा दिया तो आपका यह बन गया 851.9 अब दोस्तों देखो point के बाद जो value है वो greater than 5 है 5 से बड़ा अंक है 9 दिया है तो 5 से greater होता तो आप point के पहले just two digit है उसमें one plus कर देते हैं और यहाँ five से छोटा होता है तो उसको छोड़ देंगा आप ऐसा कैसा लिख सकते हैं तो अभी आएगा add five और one में plus one होके वो बन जागा add five two तो कि यह five से greater number अब देखते हैं दोस्तो question number second इसमें आपको दिया 0.052895 divided by 0.0026 अब इसको जब डिवाइट करेंगे तो डिवाइट के लिए मैंने आपको बताई दिया है कि जब भी आपको डिवाइट करना हो तो क्या करना है एंटि लॉग लेखें एल एंटि लॉग का sort from एंटि लॉग अब यहाँ पर आप देखेंगे लॉग लगा करके इस number को note कर देंगे डिवाइट होता है तो इसमें लॉग लगाने पर minus का sign और multiply होता है तो इसमें plus का sign लगे लगे लॉग 0.0026 नोट कर लिया अब देखें हम क्या करेंगे कि फूर्णांस बनाना इसमें दोस्तो ध्यान देना है कि जब भी आपके point के बाद में यहाँ पर 0 जाती है और point के पहले कोई number ना हो तो ऐसे कि इसमें plus negative होता है minus में चलेगा तो यह कैसे होगा तो आपको देखना है कि total number of 0 point के पहले हम इसा one zero count करके चलना है one फूर्णांस होगा minus का लेकर minus one क्योंकि point के पहले कोई digit नहीं है minus one minus two minus three जितनी zero फूर्णांस उतना बन जाएगा point के पहले को एक zero count करेंगा point के बाद जो zero होगी इसा total आपके zero कितनी है three तो फूर्णांस हो गया minus three नहीं थ्री बार अब minus आगे नहीं लगा जाना minus का होगा तो थ्री के उपर वार लगाएंगे थ्री बार point अब लॉग हमेशा आपका 10 से शुरू होता है और यहाँ पर आपको जीरो की तो value होगी नहीं इसलिए 52 का देखना है जब लॉग देखा जाएगा तो 52 का column number eight और main difference अब दोस्तों 9 दिया इसमें तो ऐसे के इसमें effect आपका पड़ेगा आप क्या करोगे 52 का eight में column number eight देख लें और main difference आप देख लेंगे 9 तो प्लस करने के बाद आपका जो पर बनेगा वह आ जागा 72 पॉइंट के बाद लिखते हैंगे 7235 माइनस अब देखेंगे हम 0.0026 इसमें भी दोस्तों फूनान्स कितना होगा पॉइंट के पहले की जीरो के लिए one और बाद की जीरो two three टोटल नंबर ओफ जीरो त्री है तो पॉनान्स माइनस यहां पर बार three बार माइनस का होगा निगेटिव फूनान्स होगा इसलिए three लिखकर उपर बार लगा दे कि निगेटिव मेंसन कर दे पॉइंट अब आपको यहां पर लॉग टेबल 26 देखना है लेकिन इसके बाद कोई डिजिट नहीं है इसलिए 26 का मैं डिफिनल जीरो देखेंगे तो करते हैं तो दोस्तो माइनस साइन है five में से zero माइनस करेंगे five आएगा three में से five माइनस होगा नहीं तो वोरो लेंगे इससे तो थर्टीन थर्टीन से five माइनस होगा तो वच्चेगा eight फिर आपके पास क्या है two तू की इसना इदर वोरो लिया था यहां तो यहां one वच्चा one से one माइनस करोगे तो zero आ जाएगा और seven से four माइनस करोगे तो आजागा three अब धियान देना दोस्तों यहां पा three बार और यहां पर जो नंबर है वो three बार भी है और आगे भी माइनस लगाए तो यह नंबर हो जागा plus का three और आपको जानते होगे plus minus होता है तो three से three माइनस करोगे तो zero आ जाएगा अब हम इसका देखेंगे एंटी लॉग और एंटी लॉग देखने के लिए आपको point के बाद वाली value को देखना है एंटी लॉग में 30 का column नंबर eight पृति लगुग अक्सारणी में आप 30 का column नंबर eight और main difference five देखें और दोनों value जो आएगे उनको plus कर देंगे तो आपका नं two zero three five नंबर आएगा two zero three five अब हमें इसमें point लगाना है तो point लगाने के लिए क्लिए क्या करना है कि यहाँ पर जो पूरांस है वो क्या है zero और zero में आप plus जब भी एंटी लोग देखने के बाद point लगाते हैं तो आप formula apply करते हैं n प्लस one n अर्थात यहाँ पर पूरांस कितन है वो जीरो प्लस वन तो जीरो प्लस वन वन अब आगए इस नंबर में आगे से वन डिजिट छोड़ करके point लगा देंगे तो answer होगा two point zero three five तो दोस्तों आसा करता हूं कि हमारे वीडियो आपको पसंद आया होगा और यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और अब आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे सब्सक्राइब जरूर कर लें और दूसरे दोस्तों को भी इससे सेयर करें ताकि उनका भी इसमें कुछ फाइदा हो सके दोस्तों friends thanks for watching this video once again happy नौमी and दसेरा